चले जी, thank you so much for coming back, मिर डाम है सुनी लदिकारी और आप देखरें इंस्टुडेंट के ना help you, कैसा बच्चे लोग सारे, आज का वीडियो अगेन बहुत दिखास, बहुत इस्पेशल होने वाला है, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं, computer science, या फिर IP, या फिर IT, अगर आ आप optional subject लेने की सोच रहे हैं, class 11th में, 10th के बाद आपको ऐसा optional subject आपको, चाहे आप arts लें, commerce लें, science लें, CS, या फिर हो सकता है, IP आपके school में, या फिर हो सकता है, IT नाम से, computer subject आपके optional में कहीना कहीं हो, तो वो चीज लेनी है, IP, IT, CS लेना है आपको, या नहीं लेना है, क् तो computer field में career बराना है, और अगर interest है computer field में, तो क्या career हो सकता है, आज के वीडियो में A to Z वो ही चीज हम बात करने वाले हैं, तो भीना time waste करते वे सीधा चलते हैं, board पे, देखिए, सबसे पहला मेरा point है, most preferred optional subject जी हाँ, अगर आप कोई भी optional subject की बात करें, whether it is economics का, state board वगेरा में economics optional होता है, या फिर आप mathematics की बात करें, आप entrepreneurship की बात करें, या फिर x, y, z, जो भी आपका optional subject है, schools में, सबसे जादा, near about 70% of the students preferred करते हैं, computer को, CS को, IT को, या फिर IP को, जो भी आपके school में, जिस नाम से भी आपकी ये subject है, right, तो सबसे अगर preferred subject है, अब reason कुछ भी हो सकता है reason ये भी हो सकता है, कि ये scoring subject है, reason ये भी हो सकता है, कि मैं बिलकुल weak है, और और चीजों में इतरा पता नहीं है, interest नहीं है, इसलिए computer बच्पन से familiar है, game खेलते वे आ रहे हैं, use करते वे आ रहे हैं, तो हो सकता है कुछ नया सीखने को मिल जाए, इसलिए majority of the student, क्योंकि बच ICSE board हो, state board हो, कोई भी board हो, CBSE हो, सब अच्छे, जादा तर craze computer field का, ICS का, IP का या IT का रहता ही रहता है, right, second reason obvious सा है, scoring subject है, जी हाँ, बिलकुल, क्योंकि इसमें practical or theory का combination होता है, CBSE की बात करें, 70 plus 30 का ratio रहता है, 70% theory, 30% practical, अगर state board की बात करें, तो बहुत जादा फर्क है, यह 60% theory रहता है, near about 40% के near about आपका practical आजाता है, चुकि बहुत easy रहता है, merit में marks लाने, या फिर particular, इस IP में, CS में, IT subject में, अच्छा score करने देखिए, अगर इसमें अच्छे marks आते हैं, और किसी और subject में marks नहीं भी आपा है, board examination में, तो यह subject, computer subject, आपका, और सबका cover up कर लेता है, तो बहुत ही आसानी से आप इसमें 90 above score कर सकते हैं, practical subject में आपको पता है, external आता है, practical लेता है, और कोई भी external, आपके 95 ए 90% से का marks नहीं देखे जाता है, क्योंकि वो school की reputation का भी सवाल है, और school भी ध्यान रखता है, external का, बहुत ही अच्छे तरह किसे, right, चलिए, तो दो point दे थोड़ा बहुत scoring subject चाहिए, computer में भी थोड़ा बहुत interest है, तो आप CS को, computer science को, IP को या IT को ले सकते हैं, आप बहुत easy तो नहीं कहूंगा, medium level का subject है, ना बहुत easy है, ना बहुत ज़ाधा tough है, interesting है, specially उन बच्चों को मज़ा आएगा, जिनको IT line में ही, computer की line में ही, software line में, कही IT की, जो भी आप नाम से CS है, IP है, IT है, राइट चलिए, after 12th option, अगर आपने 11th में CS ले लिया है, IP ले लिया है, IT ले, computer ले लिया है, normal सी बाद computer ले लिया है, तो कौन-कौन सा option है, जो आप 12th के बाद कर सकते हैं, चाहिए आप arts में हो, commerce में हो, science में हो, तीनों field के बता ज़ सकते हैं, BCA arts वाला भी कर सकता है, BCA science वाला भी कर सकता है, commerce वाला भी कर सकता है, इसके बाद MCA कर लेंगे, तो और जारा career options आपके better हो जाएंगे, specific bachelor in computer application, computer से related ही पढ़ाई होती है, और बहुत ही बहतरीन आपका curriculum design करा गया है, degree level का course है, तीन साल का यह होता है, higher level की बाद क computer की line है, जिन बचो computer में interest है, उनको यह करना ही करना चाहिए, best course है, अगर आपको specific computer line में ही अपना career बनाना है, और बचो clear, second, अगर आप science background से हैं, तो BTEC कर सकते हैं, लेकिन BTEC भी आपको CS line में कर लेते हैं, तो बहुत ही जादा benefit होता है computer science line में, अगर आप BTEC कर लेते हैं, BSC science वाले student ही करते हैं, और BSC भी आप computer science से कर सकते हैं, IP, IT line से भी कर सकते हैं, Bcom वाले भी computer applications से अपना Bcom complete कर सकते हैं, मतलब कहने की बात यह है, कि आप किसी भी field के हो, arts के हो, commerce के हो, science के हो, आप अपना graduation भी specialization computer में चुनकर computer line से ही अपना degree course या 3 साल का अपना UG level का undergraduate level का course कर सकते हैं, अगर आपने कोई भी option choose कर लिया है, मानलीजे आपको graduation के दौरान computer का craze जगा है, तो उसी समय आप certificate courses कर सकते हैं, मानके चलिया, आप BA कर रहे हैं, महाँ पर आपने specialization कोई choose नहीं करी है, या Bcom कर रहे हैं, या BSC कर रहे हैं, या BTEC कर रहे हैं, किसी और field से कर ल बहुत की ज़्यादा earning opportunities बढ़ गई है, और आप अगर world के level पे देखें, richest जो person है top 5 में, उन में से 3 जने जो है online space की वज़े से, internet की वज़े से ही इतने करोडों अर्वों कमाते हैं, तो online space में career बनाना है, opportunities बहुत ज़्यादा आने वाली है future में, तो अगर आपको लगता है कि भई, शुरू में guidance नहीं थी, कोई suggestion देने वाला नहीं था, इसलिए हमने computer line को opt नहीं करा, अब हमें computer line में जाना है, तो आपके लिए भी बहुत बड़ा welcome है, आप क्या कर सकते हैं, certificate courses कर सकते हैं, digital marketing के बहुत बढ़िया certificate courses available है, वो कर सकते हैं, नहीं तो simple से आप initial level पे start क कर सकते हैं, diploma कर सकते है, diploma in computer application DCA कर सकते हैं, जैसे मैंने diploma courses भी लिख रखा है, certificate diploma में फर्किया रहता है, certificate courses दो मन्त या तीन मन्त से लेकर एक साल तक होते हैं, diploma courses भी आपके 6 मन्त से लेकर 2 साल के बीच के duration होती है, सबसे बेटर degree ही रहती है, उसके बाद diploma और फिर certificate courses आता है certificate, diploma, degree, पुरा बच्चों clear, तीनों की इस level पे importance है, सबसरा importance degree को मिलती है, फिर diploma, फिर आपका certificate, diploma और certificate की बात कर रहा था, आप ADCA, advanced diploma भी कर सकते हैं, ऐसे बहुत सारे animation level पे भी, web designing level पे भी, SEO level पे भी, आप social media marketing अगर करना चाहें, तो बहुत सारे courses available है, जिन बच्चों को भ offline भरे पड़े हैं, courses बगरा, जो आप certificate और diploma कर सकते हैं, उस relevant field, पुरा बच्चों clear, अब देख लेते हैं, career options कौन कौन से available है, अगर आपने ये सब courses कर लिए हैं, जब job market में enter करेंगे, तो आप software engineer कर सकते हैं, या बन सकते हैं, अगर आपको software line में interest है, आपने पढ़ाई भी software level की की है, BCA वगरा, MCA वगरा कर रखा है, तो you can become a software engineer as well, I hope I am making sense हो रहा है बच्चों clear, hardware engineer you can become, hardware, software में अंतर क्या है, software में basically आप program develop करते हैं, games वगरा, applications वगरा, डवगरा, hardware में computer के parts वगरा, maintenance वगरा, उनका ध्यान रखना, उनकी processing वगरा कैसे होती है, क्या-क्या, equipment वगरा, क्या-क्या, technical चीज़ों से वो चीज़ बनी होती है, उनको maintenance करने का काम होता, hardware engineer का, coder आप बन सकते हैं, coding वगरा, अगर आपको interest है, data scientist बन सकते हैं, जो कि data के basis पर decision लेता है, बड़ी-बड़ी companies वर data scientist की opportunities, यह उनकी requirement होती है, researcher you can become, अगर technical field में आपको जाना है, researcher you can become, CS computer line में ही, researcher आप बन सकते हैं, teaching वगरा में भी और professor वगरा में junior research यह senior research, fellowship भी आपको मिल सकती है, right, चलिए, web developer आप बन सकते हैं, website designer वगरा, बहुत ज़ादा क्रेज आज कर बढ़ रहा है, तो you can become that also, teaching field में lecturer बन सकते हैं, professor बन सकते हैं, छोटे level पर भी teach कर सकते हैं, ब बन सकते हैं, अगर आपने अपना post-graduation computer line से ही कर रहा है, या फिर अगर आपने computer में ही आपको अगर as a teacher लगना है, तो आपको अपना UGC net fight करना पड़ेगा, किसी भी subject कर सकते हैं, लेकिन अगर BCF कर रहा हैं, तो ज्यादा preference आपको मिलेगी as a teacher, yes or no, चलिए, digital marketer, you can become digital marketer, बहुत ज़ादा recently, बहुत ज़ादा craze है, digital marketer का मेरा पिछला एक वीडियो बनाएवा था, वो आप देख लिजएगा, digital marketer बाइस सुनी लदिकारी है, digital marketing बाइस सुनी लदिकारी दाल जएगा, वो वीडियो आजाएगा, जहापने मैंने समझाय था, digital marketing क्या होती है, उसके क्या के carry options है, कहां कहां से वो चीदे सीख सकते हैं, बहुत कुछ था, तो simple भाशा में यह है, कि digital marketing के through digital क्या होता है, online marketing मतलब product को customers सक हो जाना, तो जो भी यतने भी companies वगएरा है, आजकल, advertisement वगएरा, उसमें थोड़ा पैसे कम खर्च करना चाती है, pamphlet वगएरा, newspaper में एड थोड़े कम देना चाती है, क्योंकि उनको पता है, जो influencer है, social media influencer है, या social media जो platform है, उन पे लोग जादा active है, rather than reading a newspaper और visiting a blog, ये सारी चीज़े बहुत कम हो गई है, तो digital marketing में जो बंदा होता है, वो social media platform का use करके, किसी product को sale करता है, आपके पास companies आएगी, आपके पास आएगी और बोलेगे कि मुझे अपना product promote करना है, तो आप ये social media platform पे जाएंगे, इधर in google, google में first page पे अगर आप rank कर पाएं, किसी भी company के website में, तो you are become an SEO expert माना जाएगा, तो बहुत कुछ है digital marketing में, प्लीज वो video check on करना मत भूलेगा, अगर digital marketing के आपको जाला जान करें चाहिए, बहुत कुछ है, अगर ये degree courses आप करना चाहते हैं, तो मेरे हर एक degree course पर video बना वाएं, बस आपको topic का नाम लिखना है, बाइस सुनी लधिकारी लिखना है, जैसे कि B.Tech बाइस सुनी लधिकारी, B.Sc, B.C.A, Diploma Certificate courses, बहुत कुछ बना वाएं मेरा computer से related, जिन बच्चों को भी IT या computer science land में interest है, I hope so video पसंद है, आपको next video किस topic पर जाते हैं, प्लीज कमेंट करके ज़रू बताइएगा, वीडियो को share, like और comment करना मत भूलिएगा, और channel subscribe करना, मत भूलिएगा आपको video पसंद आया है, तो, right, चलिए, मिलिंगे next video पर किसी और interesting topic के साथ, जो तो करते रहें, मेहनत करते रहें कि आपका भी दिन आएगा, thank you so much.